तो जैसा कि मैं पिछले क्लासेज में आपको बता दिया था कि भाई पृथ्वी गैसीय माध्यम से लिक्विड में आती है, लिक्विड से ठोस में आती है। कॉन्सेप्ट क्लियर? यहाँ पे आपको एकदम हंसते हंसते खेलते खेलते मैं पढ़ाने वाला हूँ आज की इस वीडियो में, जिसमें Petrology रहेगा और इसका एक पार्ट नहीं कई एक पार्ट आएंगे और आपको हर एक पार्ट को देखना पड़ेगा, एक भी पार्ट को मिस मत करना, एकदम बढ़िया से। मतलब समझो कि आप कॉमेडी कर रहे हो एकदम तुरंत, एकदम सुनो कहानी कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, कहानी, एकदम कहानी। इस कहानी की शुरुआत होती है कब, एकदम बताते हैं, प्रश्न लास्ट में पूछेंगे यार क्या हड़बड़ी है आपको। एकदम कहानी स्टार्ट करते हैं बढ़िया से, जो कि स्टार्ट होता है आज से तेरह पॉइंट सात अरब साल पहले कि इस पूरे ब्रह्मांड की ही उत्पत्ति हुई थी। कब? तेरह पॉइंट सात अरब साल पहले। इस वीडियो में हम लोग Petrology पढ़ने वाले हैं, लेकिन Petrology से पहले का जो बेसिस है कि Petrology के कान पकड़ के तब तो खींचेंगे, देखना आप एकदम आराम से खींच लोगे, Petrology को एकदम आराम से खींच सकते हो, देखना अभी मजा आएगा। तेरह पॉइंट सात अरब साल पूरे ब्रह्मांड की उत्पत्ति होती है। Concept clear? अब ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसी होती है ये सब आपको बताया हुआ है पहले के वीडियो में, क्लास इलेवेंथ में आपको वो, वो क्लास इलेवेंथ में देखना था, ट्वेल्थ में इसका कोई मतलब नहीं है। चलिए अब हमारी जो पृथ्वी का उम्र है वो है फोर पॉइंट सिक्स बिलियन ईयर्स। तो हमारी पृथ्वी ये किसका है, पृथ्वी, पृथ्वी। और ये, और ये बताया जाता है कि हमारा सौरमंडल का भी एज बहुत ज़्यादा नहीं हो रहा है, पूरे सौरमंडल का भी एज हमारा पाँच बिलियन ईयर्स है। कितना? पाँच बिलियन ईयर्स। अब भैया आपको हम एक चीज़ कल के वीडियो में बताए थे, चार प्रकार के स्टेट होते हैं, कौन कौन से? पहला वाष्प, दूसरा लिक्विड, उसके बाद प्लाज्मा, उसके बाद ठोस। चार हमने बताया था ना, चारों बताया था, याद रखे हो ना। तीन नहीं, केमिस्ट्री में तीन होता है जो कि हमें तीन ही पढ़ना होता है, लेकिन जियोलॉजी एक और स्टेट बनाता है जिसको हम लोग प्लाज्मा कहते हैं। क्या कहते हैं? प्लाज्मा। याद रहेगा प्लाज्मा, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो प्लाज्मा मतलब होता है जैसे कैसे ड-, कोई चीज़ एकदम उबलता है, खौलता है, लाइक जैसे कि गुड़ है, है ना, गुड़ को जब हम लोग गर्म करते हैं पानी में डालकर एकदम खौलाते हैं तो क्या बनता है, लास्ट में प्लाज्मा बनता है। उस स्टेट को आप क्या बोलोगे? उसको ठोस बोलोगे? नो। लिक्विड बोलोगे? नो। गैस बोलोगे? नो। प्लाज्मा रहता है, खौलता है एकदम, उसको हम लोग इधर क्या बोलते हैं जी, जब गुड़ वो होता है तो क्या बोलते हैं, पाग बोलते हैं। गुड़ का चीनी का पाग होता है ना, रसगुल्ला बनाया जाता है तो वो, और उसमें क्या डाला जाता है, जो काला जामुन जब बनता है तो उसमें गुड़ डाला जाता है या चीनी रहता है? चीनी रहता है। अच्छा, तो ये सब क्या होता है, पाग। तो भाई चीनी को नहीं लेना, आपको गुड़ लेना, गुड़ लेना है। जब कभी भी मकर संक्रांति आता है तो आप सभी जानते हैं कि उसमें लाई बांधा जाता है, लाई समझते हैं, लाई, मकर संक्रांति में लाई चूड़ा वो सब खाया जाता है, तो जो गुड़ में उसको लपेटा जाता है, तो इस प्रकार के स्टेट को हम लोग प्लाज्मा बोलते हैं। कल के वीडियो में मैंने ये भी, ये भी बताया था आपको कि भाई पृथ्वी, अ, गैसीय माध्यम से आती है, लिक्विड में आती है, और वो लिक्विड लिक्विड नहीं होता है, वो लिक्विड को हम प्लाज्मा बोलेंगे। तो हमने एक नाम दिया था जिसको हम लोग मैग्मा बोल रहे थे। इसका कलर लाल और पीला दोनों होता है और ये मैग्मा अत्यंत गर्म होता है, और यदि इसकी स्टेट की बात कर ले तो ये प्लाज्मिक स्टेट में होती है। कौन सी स्टेट में होती है? प्लाज्मिक स्टेट में होती है।
प्लाज्मा। जिस प्रकार से गुड़ को गर्म करते हैं ना, गुड़वा को कैसे गर्म करते हैं बढ़िया से, तो नहीं हो जाता है, पाग बनता है, गुड़ का पाग। सेम उसी प्रकार से यहाँ पर भी मैग्मा वैसे ही होता है। आप जैसा कि वीडियो में देख पा रहे हैं कैसे खोल रहा है ये, इसका प्रोसेस समझो किस टाइप से ये है ना खोल रहा है। तो ऐसे स्थिति होता है मैग्मा का। ये अत्यंत गर्म होते हैं। पृथ्वी लिक्विड स्टेट में आती है, लेकिन उसको हम लोग जियोलॉजी के लगभग सातवें आठवें अध्याय में पढ़ेंगे, स्ट्रेटिग्राफी में। इस स्टेट में, इस चैप्टर में ठोस पढ़ना है और लिक्विड यानी कि मैग्मा पढ़ना है। तो मैग्मा को ही मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि चट्टान जब पढ़ेंगे तो पहले लिक्विड, देखिए मैंने कल भी बताया था कि यदि कोई किसी के घर में देखा था कि होता है तो उसके आगे पीछे भी देखा जाता है। तो वैसे ही यहाँ पर भी आ रहा है कि भाई हमें ठोसे पढ़ना है। क्या पढ़ना है? पेट्रोलॉजी पढ़ना है। क्या पढ़ना है? पेट्रोलॉजी। पेट्रोलॉजी किसे कहते हैं? सेलों के अध्ययन को पेट्रोग्राफी कहते हैं। Study of the rock is called petrology. तो ये सारे टॉपिक्स होते हैं। पेट्रोलॉजी का हिंदी होता है शैल विज्ञान, तो मतलब सेलों के बारे में पढ़ना है, उस विज्ञान को हम लोग शैल विज्ञान कह देते हैं। करेक्ट, कोई ड्रामा नहीं यहाँ पे, शॉर्टकट है एकदम, है कि नहीं? तो भाई सेल को हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन सेल के पीछे का कहानी पढ़ो भाई। सेल बना कैसे, क्या उसका स्ट्रक्चर है, क्या उसका इतिहास है, एक पत्थर के बनने के पीछे क्या इतिहास है, तो उसी चीज़ को मैं बता रहा हूँ, इसीलिए मैग्मा पढ़ाना पड़ रहा है। तो भाई पत्थर आप देखो, पत्थर कौन से स्टेट में होता है? सॉलिड स्टेट में होता है। और हमारी पृथ्वी क्या है? ऊपर का क्रस्ट, पृथ्वी का परत ऊपर वाला कौन सा है? सॉलिड स्टेट में है। तो भाई सॉलिड है तो उससे पहले मैंने प्लाज्मा बताया था, तो प्लाज्मिक स्टेट तो जानना बनता है, तो उसी चीज़ को मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। आपको मैं एक चीज़ और बता दूं कि आज से जब ये पाँच चार पॉइंट सिक्स बिलियन ईयर्स था ना, उससे नहीं कह सकते, आज से आप इतना ईयर ले लो, लगभग पचास हज़ार साल ले लो, पचास हज़ार साल, सौ हज़ार यानी कि एक लाख साल पहले जाओ, उस समय वायुमंडल धरती पे था ही नहीं, पूरे पृथ्वी पर वायुमंडल ही नहीं था, क्योंकि ये जब 4.6 बिलियन ईयर्स पृथ्वी का हो रहा था ना, तो उस वक्त हमारे पास केवल हाइड्रोजन गैस था और हीलियम गैस था। समझ में आ गया? हाइड्रोजन था और क्या था? हीलियम था। भैया नहीं था ना वो सब चीज़। तो भाई ये इतना तो नहीं ना था कि गर्म बन जाएगा। आपने केमिस्ट्री में पढ़ा है कि यदि कोई चीज़ को हम लोग गर्म करते हैं तो उससे भाप बनता है, तो भापुआ बनेगा तभी तो गैस माध्यम स्टेट बनेगा। अभी तो हमारा ये गर्म ही है, अभी तो बना ही नहीं है। तो आप ये समझ सकते हो कि आज से एक लाख साल पहले, पचास हजार साल पहले किसी प्रकार का कोई भी वायुमंडल इस धरती पर नहीं था। ये साइंस है, इस पॉइंट को पकड़ना कि ये साइंस है, इस बात को मत भुला जाना, ये साइंस है। पहले यहाँ पे याद रखना है कि वो आया तो आज हमारे पास वायुमंडल की परत जो पृथ्वी से लेकर अत्यंत ऊपर बोलते हैं कि बहुत विशाल हमारे पास एटमॉस्फेयर है, उसकी ऊंचाई है 640 किलोमीटर। कितना? हमारे पास 640 किलोमीटर ऊंचा हवा है। समझ आ गया? अब बताइए कि जब इतना हुआ तो समझिए कि धरती के अंदर में कितना चीज बना होगा। कॉन्सेप्ट समझना कि भाई कोई भी पानी को यदि हम गर्म करते हैं तसला में या कोई भी बर्तन में, ऊपर से तस्तरी से ढक देते हैं और नीचे से भाप बनता है तो ऊपर उड़ता है, उड़ता है कि नहीं उड़ता है? अब मैं आपको एक चीज़ कॉन्सेप्ट देने का प्रयास कर रहा हूं यहाँ पे, ये पेट्रोलॉजी का एकदम बेसिक चीज़ है, ये जब तक नहीं जानिएगा तब तक मज़ा नहीं आएगा। अब देखिए मैं ये चीज़ क्यों बता रहा हूँ, आज हमें ऐसा लगता है कि धरती के अंदर में आग है। क्या है? आग है। वो आग और भी इस भूपरपट्टी को कठोर बनाते चलेगा, तो वो आग किस प्रकार से कठोर बनाएगा और किस प्रकार से धरती की रचना हुई, उस पॉइंट को समझिए। यदि जब मैग्मा और लावा धरती के अंदर में है तो समझो एक इमेज आपको ये क्रिएट करना है कि अभी तक भूपरपट्टी का निर्माण ही नहीं हुआ है, अभी तक ये क्रस्ट का निर्माण ही नहीं हुआ है। समझ आ गया? एक इमेज आप अपने माइंड में अभी के अभी क्रिएट करो, तब जाकर ये टॉपिक आपको बेहतर से बेहतर समझ में आने वाला है। आप आंख बंद करो और इमेज करो कि अभी इस दुनिया में, इस पृथ्वी पर ये ऊपरी भाग परपट्टी है ही नहीं, खत्म, कुछ भी नहीं है। क्या नहीं है? कुछ भी नहीं है। परपट्टी नाम के कोई चीज नहीं है भाई। परपट्टी नहीं है तो जीव जंतु का फलना देखना कहां से आएगा? कोई नहीं आने वाला। इमेजिन करना, केवल इमेजिन, और फिगर को भी देखना है। ये फिगर देखो कि जब पृथ्वी जब उत्पत्ति हो रही होगी तो भाई इस प्रकार का इमेज होगा, लिक्विड। समझ आ गया? अब इस लिक्विड इमेज को आपको देखकर क्या लग रहा है, क्या अनुभव हो रहा है? अभी तक आपने ये पढ़ा कि गैसीय माध्यम से लिक्विड माध्यम में तो आ गई, लेकिन अब ये एक और भी चीज़ है कि सर ये लिक्विड माध्यम में आई क्यों? क्योंकि ये साइंस है, मैंने बता दिया। आपको ये भी पता होगा कि भाई हमारे पास सूर्य है, इसको इंग्लिश में सन कहते हैं, और इसका टेम्परेचर है ना ओवर स्मार्ट है भैया, 6000 डिग्री सेल्सियस लगभग में। अब बताइए सूर्य का टेम्परेचर तो आज भी उतना ही है, उस समय भी उतना ही होगा, लेकिन आज ये हमें कम लगता है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमारे पास अभी के टाइम में 640 किलोमीटर वायुमंडल है। क्या है वायुमंडल? ध्यान से कॉन्सेप्ट समझना, बेस्ट कॉन, मतलब कॉन्सेप्ट आपको देने का मैं प्रयास कर रहा हूँ। ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा। आज से हम बात की अभी पचास हजार साल पहले, तो उस समय इतना वायुमंडल था ही नहीं, ना के बराबर था। उस समय इस पूरे भूपरपट्टी की निर्माण ही नहीं हुआ था, पूरे इतना बढ़िया ठोस का निर्माण ही नहीं हुआ था। मैं ये पॉइंट देने का प्रयास कर रहा हूं। मतलब जो अभी आपने इमेजिन किया इस टाइप का था, सेम उस प्रकार से नहीं बोल सकते, लेकिन एक लाख साल पहले उतना हम लोग बोल सकते हैं कि निर्माण ही नहीं हुआ था। कॉन्सेप्ट क्लियर? अब आपको एक और चीज देखना है कि भाई निर्माण नहीं हुआ था और सूर्य का टेम्परेचर कांस्टेंट है।
तसला में पानी आपने रखा, उसको गर्म किया, नीचे से टेम्परेचर दिया और फ्लेम को ज़्यादा किया कम किया, ऊपर वाष्प बन के उड़ रहा है। तो जो वाष्प बन के जो उड़ रहा है वो तो गैस उड़ रहा है ना। तो वैसे ही वायुमंडल का भी विकास होता है हमारे धरती पे, कोई नया प्रोसेस नहीं है। जब प्लाज्मिक स्टेट, ये प्लाज्मिक स्टेट आया कहाँ से, ये पॉइंट समझना, ये आपको स्ट्रेटिग्राफी में आगे पढ़ना है, जो कि थोड़ा सा मैं उसका अंश यहाँ पे लेने का प्रयास कर रहा हूँ। भाई देखो गैस है, क्या है गैस। गैस को यदि हम गैस गैस को बंद करते हैं, अरे समझो ना, गैस में धूलकण भी तो होगा, निहारिका में धूलकण, गैस सभी चीज था। आपको धूलकण ये सब हो जाता है तो सर्दी हो जाता है, फेफड़ा में जम जाता है तो नाक से पानी चलने लगता है कि सर्दी हो गया भाई साहब। तो जब पूरे भूपरपट्टी में केवल भूपरपट्टी था ही नहीं, लिक्विड भी यदि नहीं होगा तो वो तो पढ़ना पड़ेगा। तो भाई लिक्विड में हमारे पास, लिक्विड नहीं बोल सकते, प्लाज्मा बोल सकते हैं, तो उसको ये है। और मैग्मा बन भी गया तो भाई वो सूर्य का टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो जितना सूर्य का टेम्परेचर धरती पे पड़ेगा उससे कई गुना ज़्यादा यहाँ से वाष्पित बनेगा, क्योंकि सूर्य का टेम्परेचर कांस्टेंट है। जब भाप उड़ने लगता है तो हम लोग जो गैस का फ्लेम होता है उसको कम कर देते हैं, लेकिन उसमें करते हैं क्या, उधर टेम्परेचर फिक्स है, प्लस में भैया वायुमंडल नहीं है, धरती पर टेम्परेचर वह कितना ज़्यादा आता होगा, आज तो पैंतालीस आ जाए तो हार्ड है, पैंतालीस डिग्री सेल्सियस, समझ आ गया ऐसे। और पैंतालीस पकड़ ले, अड़तालीस पकड़ ले तो जंगल में आग लगने लग जाएगा, ऐसा कुछ प्रोसेस होता है। तो अभी हम लोग सेल का निर्माण लास्ट में करके ही जाएंगे, आज की इस वीडियो में करके ही जाएंगे, डिटेल में अभी आपको समझना है। अब आपको ये पता चला कि यदि मैग्मा, यदि सूर्य का टेम्परेचर है और धरती पे ठोस चीज़ नहीं बना है, हमारे पास मैग्मा है जो कि प्लाज्मा अवस्था में है, किस अवस्था में, प्लाज्मा, तो ये भाप बनकर उड़ेगा, जिससे हमारा वायुमंडल विकसित होता है। क्या होता है, वायुमंडल बन जाता है। तो वायुमंडल बन ही गया है 640 किलोमीटर। अब यदि ऐसा होता है कि सूर्य का टेम्परेचर अब कम हो गया, सूर्य का टेम्परेचर अब क्या हो गया, कम, जैसे जैसे हवा बना वैसे वैसे टेम्परेचर कम होगा कि नहीं होगा बताइए तो आएगा। वाष्प गैस को तो समझ ही रहे, ठंडा भी, ठंडक भी प्रदान करता है। अब ऐसा नहीं कि एक ही गैस, वो जो मैग्मा वैग्मा बनता है एक गैसों का नहीं होता भाई साहब, उसके लिए हमको नेबुलर परिकल्पना में पढ़ना पड़ेगा, जो कि बहुत डीप में आपको हम नेबुलर परिकल्पना करके एक मेरे चैनल पर वीडियो है उसको देख लीजिएगा, समझ आ गया। तो ऐसे करके वायुमंडल बनता है और वायुमंडल ठंडा होता है, आप सभी को पता है। अब ऊपर से टेम्परेचर कितना भी आता है तो वायुमंडल सूर्य का आधा से भी ज़्यादा से भी ज़्यादा टेम्परेचर को रोक लेता है। पृथ्वी पर मात्र 45 डिग्री, सैंतालीस डिग्री, हार्डेस्ट 55 डिग्री, संतावन डिग्री, इतना डिग्री तक ही टेम्परेचर आ पाता है। जैसे कि दक्षिण अफ्रीका तरफ में चले जाइए उधर, है ना, वो कभी मैप में मैं आपको बता दूंगा, हालांकि मैंने बताया है कि आपको कि नहीं बताया, शायद आपको नहीं बताया हूँ, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ होती है। तो ये पॉइंट है, आपको वीडियो देखो इतना इंटरेस्टिंग है ना जियोलॉजी, इतना इंटरेस्टिंग है कि आपको मजा आ जाएगा पढ़ने में।
तो वायुमंडल का निर्माण हम लोगों ने किया। अब आपको वही पॉइंट अब समझाना है, लिक्विड से किस प्रकार से पत्थर बना। अभी तक आपने देखा मैग्मा और लावा, लावा नहीं देखा अभी आपने, केवल मैग्मा देखा है। मैग्मा का कूलिंग प्रोसेस होने के बाद, फ्रीजिंग होने के बाद, कूलिंग होने के बाद ये क्या होने लगेगा, ठंडा होने के बाद ये जम जाएंगे और ये लावा का रूप ले लेते हैं और लावा का कलर काला हो जाता है। कैसा हो जाता है? काला। और लावा जब बनते हैं तो प्लाज्मा के साथ साथ धीरे धीरे कठोर होने लगते हैं। क्या होने लगते हैं? कठोर भी होने लगते हैं। देखिएगा कभी भी देखिएगा कोई भी चीज़ को जलने के बाद काला हो जाता है, ऐसा होता है कि नहीं? तो ये पॉइंट अलग है भाई। देखिए मैग्मा प्लाज्मा स्टेट में था, अभी इसी को हम ठंडा कर दिए। सवाल पूछता है मैग्मा को ठंडा करेंगे तो क्या बनेगा? लावा, इजी। मैग्मा को ठंडा करेंगे तो क्या बनेगा? लावा, इजी। ये एकदम याद करके रखना, ठीक है ना। और लावा कलर कैसा होता है? काला। मैग्मा कैसा होता है? लाल और पीला भी जस्ट बताए थे, है ना। और लावा क्या होता है? कठोर होता है। पॉइंट क्लियर? चलो इतना आपको याद रखना है। अभी तक हमारे पास दो चीज आया, पहला को लावा बोल रहे हैं और दूसरा को मैग्मा बोल रहे हैं, मतलब मैग्मा और लावा दोनों बोल रहे हैं। अब इन दोनों जब एक साथ रहेंगे ये तो दोनों अलग अलग नहीं हो जाएंगे कि भैया तू काला हो गया तो तू अलग चल जाओ, तू रेड हो गया तू अलग, ना, साथ में रहते हैं। तो अभी तक हमारे पास दो चीज है, एक लावा है और एक मैग्मा है। अब इस पेट्रोलॉजी के अंतर्गत मैंने उतना 10 मिनट तक अभी तक आपको डीप ही बता रहा हूं कि कैसे कैसे डीप होता है, समझ आ गया। अब यहाँ पे आता है असली खेला, जहां से स्टार्ट होता है ये। थोड़ा सा देखिए मैं बताता हूँ कि भाई थोड़ा सा बेस मजबूत होना ज़रूरी है। जैसा कि आप सभी का जो कमेंट्स आता है, कमेंट्स के अकॉर्डिंग मैं वीडियो बनाता हूँ भाई। कमेंट्स में आता है कि भैया कुछ नहीं पढ़ना है, कैसे होगा, <laughs> बारह क्लास का एग्जाम भी देना है, ग्यारह में तो सत्यानाश हो चुका है भाई, किसी का सत्यानाश नहीं हुआ है, जो मेरे चैनल के बारे में जान रहा था उसका नहीं हुआ है। ये इनका एक संघटन बनता है। जब मैग्मा और लावा के संघटन पर यदि कोई भी चीज, यानी कि देखो मैग्मा गर्म था, लावा ठोस हो गया, अब इन दोनों के अभिक्रिया से जो चीज का निर्माण होगा वो चीज को ही हम लोग सेल कहते हैं। क्या कहते हैं? सेल कहते हैं। सेल का दूसरा नाम पत्थर होता है और इसी को हम लोग एक और नाम में प्यार से चट्टान भी कह देते हैं। कहते हैं कि नहीं भाई साहब बताइए तो, पत्थर का दो तीन नाम होता है कि नहीं होता है? ऐसे देखोगे ना तो चट्टान को हम लोग ऐसे स्टोन भी बोल देते हैं, पत्थर को रॉक भी बोल देते हैं। कुछ लोगों उनके आईडी हम देखे हैं भैया, क्या रहता है ना, लिखता है कि ई वाला फलाना ठिकाना रॉक, रॉक स्टार, ये उन लोग के कभी बता देना कि रॉक मतलब पत्थर होता है और स्टार मतलब तारा होता है।
तो क्या पत्थर और तारा से तो मिलके बना हुआ है कि रॉक स्टार और ये और अपना नाम देता है ये, समझ आ गया। तो और देखना कोई भी मूवी में यदि कोई हिट हो जाता है, यानी कि हिट मतलब क्या होता है, क्रॉस करना, टक्कर मारना, टक्कर जो मार देता है एक दूसरे को उसको बोलते हैं हिट करना। जैसे कि देखो सुपर हिट नाम सुना है, डुपर हिट, सुपर हिट, ये सब फलना देखना आप लोग नाम सुनोगे। एक चीज़ समझिएगा, आप साइंस के स्टूडेंट है, कॉन्सेप्ट आपको मैटर यदि पता है। कल एक तिलक फंक्शन में गए हुए थे, उसमें एक गाना, क्या सॉन्ग क्या बज रहा था जी, चलो ले चले तुम्हें तारों के शहर में, ये गाना बज रहा था ना, और धरती पे ये दुनिया मुझे प्यार नहीं करने देती, ऐसा कुछ करके बज रहा था, है ना। अब मतलब एक चीज़ है कि धरती पर यदि प्यार नहीं करेगा तो करेगा कहाँ पे? धरती पर वातावरण है, धरती पे पांच तत्व यहाँ पे उपस्थित है और धरती पर ही जीने लायक चीज पाया जा रहा है। तो देखिए ये गाना कौन गाता है, लड़का लड़की दोनों शायद गाती थी ना, हाँ तो लड़का लड़की दोनों गाता है। देखो लड़का लड़की भी बेवकूफ़, लड़का भी बेवकूफ़, जो सिंगर है वो भी बेवकूफ़, ये भी। भैया तारा का टेम्परेचर आपको हम पहले बताए थे कि नहीं बताए थे, 6000 डिग्री सेल्सियस होता है और ज़्यादा स्टार्टिंग होता है 5500 डिग्री सेल्सियस से, कितना से 5500, और 7000 डिग्री तक ये हाईएस्ट जाता है। और इन दोनों का इतना टेम्परेचर जब होता है तो इन दोनों का स्टेज प्लाज्मा हो जाता है। क्या होता है, प्लाज्मा। भैया ठोस में भी नहीं रहता, लिक्विड में भी नहीं, गैस में भी नहीं। सूर्य क्या है, तारा है, चलो ले चले तुम्हें तारों के सर में, ले जा प्लाज्मा में, प्यार क्या करेगा। <laughs> 50 डिग्री टेम्परेचर आ जाएगा तो बोलेगा कि रखना यार बाद में बात करते हैं, बहुत गर्मी लग रहा है, और फोन से ही लगेगा ऐसे हुकने। समझ आ गया? तो भैया अकल ही नहीं है, आप कॉन्सेप्ट समझना, आपको कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना है। हम्म ऐसे ऐसे लोग गाना बना देते हैं। कल मतलब हम सोच में पड़ गए, हम बोले कि यार ये तो बेस्ट एग्जाम्पल है जियोलॉजी, जब हम पढ़ाते हैं तो तारा पढ़ाना है, मैग्मा पढ़ाना है। मतलब मैग्मा का टेम्परेचर पता है कितना होता है, एक हज़ार डिग्री सेल्सियस तक होता है। कितना, एक हज़ार डिग्री डिग्री सेल्सियस तक मैग्मा का टेम्परेचर हुआ। अभी तो पचपन सौ है। अब बोलता है तारों के, अब एक तारा के पास नहीं जाने के लिए बोला, तारों के शहर में बोला है, यानी कि ब्रह्मांड में ले, ले जाएगा उसको, ना ग्रेविटी रहेगा <laughs> है ना, कुछ नहीं रहेगा। मतलब कौन समझाए इन लोगों को। हम्म तो ये सब चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। आ, प्यार मोहब्बत तो ये सब होता रहता है, ये सब एक कनेक्शन होता है, अट्रैक्शन होता है, जो कि आगे हम लोग पढ़ेंगे, इसमें नहीं पढ़ना है जियोलॉजी में। लेकिन भाई देखिए जो लोग इस चक्कर में रहता है ना, सच में पागल हो जाता है। जियोलॉजी का जान मार देगा, जियोलॉजी का जान तो मार ही दिया, एस्ट्रोनॉमी का भी सत्यानाश कर देता है। एस्ट्रोनॉमी में खगोल विज्ञान पढ़ना ना ऊपर का सब, ये सब बर्बाद कर देता है। और इसके बाद इधर वाला तो बर्बाद कर, करता ही है, धरती पे तुम लोग बर्बादी होता है। बोलता है धरती पर प्यार नहीं करने देगा तो क्या ऊपर जाएगा तो कौन तरफ, ऊपर हम जान रहे हैं कोई नहीं है भैया, ऊपर कोई नहीं है <laughs> तुम लोग ही जाओगे, क्योंकि प्यार करने वाले हमेशा टॉप पे ही रहते हैं, पता होगा आप लोगों को, है ना, ऊपर ही जाएगा। तो ये क्या कीजिएगा, छोड़िए हटाइए। कॉन्सेप्ट ध्यान देना चाहिए, कभी भी आपको गाना सुनना चाहिए, लेकिन ये आल जाल गाना नहीं सुनिए, आपको ज़्यादातर मेडिटेशन वाला सॉन्ग सुनना चाहिए। समझ आ गया? मेडिटेशन जो कि मन को शांत करे, ऐसा नहीं कि मन को विचलित कर दे कन्फ्यूजन में। कल आप लोग कमेंट में पूछने लगिए कि सर ये वाला गाना आज सुन क्या है, ये ऐसे कैसे हुआ, ये बताइए।
तो देखिए मैंने आज के इस क्लास में मैंने ये बता दिया कि भैया लावा और मैग्मा जब ठंडा हो जाते हैं तब पत्थर बन जाता है। पत्थर बनने का ना एक और सा प्रोसेस हो जाता है। आपको मैंने एस्ट्रोनॉमी के अंतर्गत एक चीज़ पढ़ाया था, क्षुद्र ग्रह। क्या पढ़ाए थे? क्षुद्र ग्रह, एस्ट्रॉइड्स, उल्का पिंड्स, ये सारा चीज़ पढ़ाया हुआ ना। कभी कभी जब पृथ्वी का, कभी कभी नहीं, पृथ्वी का जब निर्माण हो रहा था तो पृथ्वी भी एक तरीके से एस्ट्रॉयड ही था, क्या बोल सकते हैं, टुकड़ा ही था पृथ्वी, है कि नहीं, लेकिन छोटे छोटे चीज़ों का टुकड़ा था और आज इतना बड़ा चीज़ बन चुका है ऐसे। और आप जान ही रहे हैं, हम लोग यदि आपसे पूछे कि पृथ्वी कहाँ पे स्थित है तो सौरमंडल में तो बोल देता है, लेकिन सौरमंडल में ही है हम लोग भी आज, समझ आ गया, सौरमंडल में भी हैं हम लोग भी आज। कुछ लोग बन देखिए क्या बोलेगा, एक भ्रम है, ये वीडियो में इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बता रहे हैं, जो लोग हम लोग मतलब जितना जानते हैं। पत्थर तो आपको पता चल गया कि लावा मैग्मा से बनता है, क्या बोलता है आदमी पता है, कानी उंगली से कितना खोदने के लिए बोलता है, एक फीट, ऐसे बोलता है, कानी उंगली से एक फीट यदि नीचे खोद दे रहे हो ना, खनन कर दे रहे हो कानी उंगली से, कानी मतलब लिटिल फिंगर, हाँ ठीक है, देहाती भाषा है कानी उंगली, कानी छोटा को बोलते हैं ऐसे, तो यदि खोद देते हो तो नीचे एक बार छत दिखाई देगा, यानी कि नीचे भी घर बना हुआ है। अरे मंदबुद्धि, इसका भी समझो, यहाँ पे पृथ्वी का लेयर इतना भी आसान नहीं है, पर पट्टी है यहाँ पे, समझ आ गया। और केवल इसका, केवल इसका है उनतीस किलोमीटर मेंटल, जो मेंटल है ना, मेंटल का इतना है। तो ये सब आप लोग समझाइए कि भैया ऐसा कुछ होता नहीं है। क्षुद्र ग्रह भी एक प्रकार का पत्थर है, है ना, क्षुद्र ग्रह भी क्या है, एक प्रकार का पत्थर है। और क्षुद्र ग्रह आज भी जो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण ग्रेविटेशनल फोर्स के चलते ऊपर से आज भी टकराते हैं, लेकिन और एस्टेरॉयड जो होता है ना क्षुद्र ग्रह बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं, लेकिन वे ये 640 किलोमीटर वाले हमारे एटमॉस्फेयर से टकराने के बाद वे ठंडे हो जाते हैं और एक पत्थर के रूप में धरती पे गिर जाते हैं, जिससे कभी कभार कोई जंगल वंगल में गिर गया ऐसे कुछ तो पहचाना जाता है उसका सब। एस्टेरॉयड तो गिरते रहते हैं। ये जो गिरा था एस्टेरॉयड, मैंने क्या बताया था कि पचास हज़ार साल पहले ना वायु था ना कुछ था, तो सूर्य का टेम्परेचर भी ज़्यादा था, और भाई बताइए कि वायु नहीं रहेगा तो एक तरीके से हमको ढक के रखा हुआ है छत की तरह, तो कोई भी चीज़ टकरा सकता है धरती से। तो जो डायनासोर युग था, तो डायनासोर युग का तो वैसे ही ना खत्म हुआ है कि भाई कुछ नहीं है कंट्रोलर, ऊपर से कोई चीज़ गिर रहा है, गिर जाए, मर जाए डायनासोर। तो कितने डायनासोर धरती के अंदर में दब गया, दबा नहीं, डायनासोर मर तो गए, सभी डायनासोर भी नहीं मरे, आज भी उनकी प्रजाति जिंदा है। गिरगिट कौन सी प्रजाति है, डायनासोर का फोटो देखो, गिरगिट का फोटो देखो, मिल जाएगा। लेकिन ये सब का थोड़ा बताएंगे आगे, वो सब बायो में पढ़ना है, यहाँ पे नहीं है। ऊपर से जब गिरता है, जब डायनासोर थे इस दुनिया में, ऊपर से जब एस्टेरॉइड्स गिरे तो गिरे तो डायनासोर पर ही गिर गए। एस्टेरॉइड इतना वजन होते हैं कि डायनासोर पे गिरेगा, डायनासोर इंसान के बस के तो चीज़ नहीं था, इंसान तो होता भी नहीं था, जन्म भी नहीं हुआ था इंसान का, इंसान युग ही नहीं था, इंसान युग ही नहीं था।
आया। तो ऐसा कुछ बताया जाता है कि डायनासोर के सामने, आपने मूवी में बहुत सारा देखा होगा, ऊपर से जब गिरता है धरती के नीचे चला जाएगा। और ये चीज़ मैं बताया हूँ, अभी तुरंत आपको बताया हूँ कि भाई पृथ्वी के अंदर में मैग्मा और लावा है, तो ऊपर में निर्माण ही हो रहा था उस वक्त, ऊपर का परपट्टी का निर्माण ही हो रहा था, तो उस समय वो सब जाकर दब जाते हैं, मतलब मैग्मा लावा के चक्कर में। और कभी-कभी ऊपर से इतना जोरों की धक्का लगा, आपको भूकंप में मैंने पढ़ाया था कि एक चट्टान भी ऊपर से पहाड़ पर से गिरता है ना तभी भूकंप आ सकता है। तो वैसे ही समझो कि उतना ऊपर से यदि कोई पत्थर गिरेगा तो पृथ्वी का अंदर का, जैसे आप ही को कोई मार देगा बढ़िया से पेट वोट में इधर, तो अंदर के खाना बाहर नहीं आ जाएगा। तो वैसे ही पृथ्वी के गर्भ में जो लावा मैग्मा है, तो ऊपर से इतना चीज़ आया, सब चीज़ बनी रहा था, और नीचे का सारा मैग्मा लावा ऊपर, टेम्परेचर बताइए दिए एक हज़ार डिग्री सेल्सियस, सारा चीज़ों, जंतु जानवर पेड़ पौधे सभी को बर्बाद कर दिया एक लाइन में। समझा गया? तो ये सब बहुत सारे फैक्ट्स हैं जो कि इस चैप्टर में हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं। तो जितने भी, अच्छा वैसे जब हुआ, जब फटा, किसी चीज़ का उद्गार हुआ, कोई कहाँ गिरा, कहाँ पे खाई बना, पहाड़ों का निर्माण हो गया, है ना, ऐसे ऐसे बहुत सारी चीज़ों के बारे में आपको फैक्ट मिल जाएगा। जियोलॉजी में केवल हमको फैक्टेबल चीज़ों के इस क्लास ट्वेल्थ में पढ़ना है, इलेवेंथ में उतना तो था बट वो उतना डीपली जाकर नहीं पढ़ना था। चट्टान हम लोग पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, अभी तक चट्टान का बढ़िया डेफिनेशन हम आपको नहीं दिए हैं। अब पॉइंट पे आते हैं, जो मैग्मा और लावा होते हैं ना, मैग्मा और लावा, इनमें बहुत सारे खनिजों का मिश्रण होता है। क्या होता है? बहुत सारे खनिजों का मिश्रण होता है। अब मैं आपको बताता हूं कि चट्टानों का निर्माण खनिजों से होता है। चट्टानों का निर्माण खनिजों से ही हुआ है, खनिजों से होता है। मतलब खनिज मतलब क्या, खनिज में तत्व वत्व सब आ जाते हैं। तो भाई एक चीज़ से चट्टान का निर्माण नहीं हुआ है और खनिज का भी निर्माण एक चीज़ से नहीं होता है, समझ आ गया। बहुत सारी चीज़ मिलकर लावा हो गया, मैग्मा हो गया, और भी बहुत सारे एलिमेंट्स मिले, कंपाउंड्स मिले, मिलकर तब चट्टान बनाता है। चट्टान का डेफिनेशन कभी एग्जाम में नहीं पूछता है, समझ आ गया। तो ये तो हम लोग चट्टान तो बना दिए कि चट्टानों का निर्माण किससे होता है, खनिजों से होता है। अब सवाल ये है कि भाई चट्टानों के अध्ययन को हम लोग क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, शैलिकी कहते हैं। क्या कहते हैं, शैलिकी। क्योंकि इंग्लिश में देखो तो स्टडी ऑफ रॉक्स कॉल्ड, क्या कहते हैं इसको, पेट्रोलॉजी। क्या कह देते हैं, पेट्रोलॉजी, पेट्रोलॉजी। और अभी तक जितने भी हम लोग शैलों की उत्पत्ति के बारे में जो पढ़ाई किए हैं, इसको बोलते हैं पेट्रोजेनेसिस, और इसे हिंदी में शैल जनन कहते हैं। क्या कहते हैं, शैल जनन कहते हैं। तो अभी आपने ये जाना कि भाई शैल किन चीज़ों से मिलकर बना है, बहुत सारी चीज़ों से, एक चीज़ से कभी चट्टान नहीं बनता है, समझ आ गया। और चट्टान बनने में और चट्टान में वृद्धि कभी तो होता नहीं है। मैंने आपको बताया था कि चट्टान बन गया तो उसका एकमात्र तरीका है कि उसका केवल नुकसान होगा धरती पर आने के बाद, और वो है प्रोसेस विदरिंग, यानी कि जिसको हम लोग इरोजन, सॉरी अपक्षय कहते थे हिंदी में, समझ आ गया।
और जितने भी आज दुनिया में आप मिट्टी देख रहे हैं, जितने भी आप मिट्टी को देख रहे हैं, आपको मैंने अपरदन में क्या पढ़ाया था कि कोई भी जितने भी पत्थर हैं सभी पत्थर को एक लिमिट तक तोड़ा जाए। जॉन डाल्टन ने 1808 में ये बताया था कि कोई भी पदार्थ को हम इतना तोड़े इतना तोड़े कि उसे पुनः नहीं तोड़ा जाए, यानी कि अविभाज्य बन जाए, उसे परमाणु कहते हैं। तो यदि कोई पत्थर को इतना तोड़े इतना तोड़े इतना तोड़े और उसको इत-, इतना छोड़ दें, तोड़ कर और छोड़ दें कि वो मिट्टी बन जाएगा। तो भाई मिट्टी बन गया तो समझ रहे हो आज दुनिया में कितना मिट्टी है, दुनिया में कितना मिट्टी है, तो समझ रहे हो दुनिया में किस प्रकार का घटना घटा है। तो ये सब चीज़ दुनिया में क्या, पृथ्वी की बात करो सीधे, ठीक है। तो समझ आ गया कि चट्टानों के अध्ययन को, चट्टानों के विज्ञान को हम लोग शैलिकी कहते हैं, जिसको इंग्लिश में हम लोग पेट्रोलॉजी पढ़ते हैं। और आज के ही इसी वीडियो में हम लोग बहुत ज़्यादा फैक्टेबल चीज़ों के बारे में पढ़ चुके हैं। तो बस समझ में आना चाहिए कि भाई ये सब Basic Points हैं जो मैंने बताया, ये सारे Basic Points हैं। मैग्मा आपको समझ में आ गया होगा। मैग्मा भी जब बनता है ना तो लिक्विड आज भी मैग्मा बनता है, ऐसा कोई बात नहीं है, मैग्मा आज भी बनता है। पहले मैग्मा, ये तो प्रोसेस हम बता दिए कि मैग्मा क्या होता है, ऐसे कुछ मैग्मा आज भी बनता है। वो ये बहुत सारे तत्वों से मिलेंगे। वर्षा जल क्या होता है, नीचे जब जाता है अवशोषित होता है, धरती के अंदर में सोखता है, सोखने के बाद धरती के अंदर आज भी मैग्मा बनते हैं, ठीक है ना। ठोस है पृथ्वी आज भी, इसके नीचे जाते हैं, न-, मतलब कि धरती के नीचे परपट्टी के नीचे जाएंगे, वहाँ पर एलिमेंट्स मिलेंगे, मिन-, अ, खनिज मिलेंगे, है ना, एक लेक मिनरल्स मिलेंगे, तो उससे जाकर रिएक्शन कर करके नीचे भी मैग्मा बन जाता है। किसकी उपस्थिति में? ताप एवं दाब की उपस्थिति में। ताप एवं दाब की उपस्थिति में, समझ आ गया। ताप एवं दाब ऐसा है कि कुछ नहीं कहना है, समझता है ना। कोई यदि जॉब कर रहा है तो जो बॉस होगा उसका, उसका ताप यानी कि टेम्परेचर, गुस्सा और दाब प्रेशर कि तुमको ये काम करना है तो करना है, इंसान को बदल देता है। सेम उसी प्रकार से पृथ्वी के अंदर में जो भी चीज़ है, तो सूर्य का टेम्परेचर और धरती का गुरुत्वाकर्षण बल का दाब ये लग गया तो उसको मैग्मा में चेंज कर देगा। समझ आ गया। ऐसे मैं चाहता हूँ कि चैनल पे केमिस्ट्री भी लाऊं, ठीक है, क्योंकि केमिस्ट्री से बहुत ज़्यादा कनेक्शन है जियोलॉजी का। तो भाई अभी तक आपने क्या जाना, अभी तक आपने ये जाना कि सेल होते हैं, सेल खनिजों से मिलकर बने होते हैं, सेलों के विज्ञान को हम लोग, अ, पेट्रोलॉजी कह देते हैं। और अभी तक मैं एक चीज़ और आपको बता दे रहा हूँ, सेलों के प्रकार भी होते हैं। तो अभी तक लिखने की कोई आवश्यकता ही नहीं पड़ी होगी, लिखने वाला कुछ यहाँ पे पॉइंट ही नहीं है, ये पॉइंट केवल समझने वाला है। और इतनी इंटरेस्टिंग क्लास को जो लोग मिस कर रहे हैं ना, समझो कि उन लोग गो-, गोल्डन अपॉर्चुनिटी को खो रहा है। और आप ही लोग बताइए ना, हम क्या गलत करते हैं। हम तो बोल देते हैं एक लाइन में कि भाई, अ, एग्जाम टाइम में हम आपका सपोर्ट नहीं करेंगे। क्यों सपोर्ट करेंगे भाई, अब ये हम इतना सपोर्ट कर रहे हैं तो क्या सपोर्ट करेंगे एग्जाम टाइम में। तो लोग हमसे ना नाराज़ हो जाते हैं कि सर आप गुस्सा है क्या, क्या है गुस्सा होंगे भाई, मेरा काम है पढ़ाना। हम लोग इसलिए मन दिमाग सबको शांत करके पढ़ाते हैं। और आपसे रिक्वेस्ट है कि उस तनावपूर्ण मैसेज को ना किया करें तो बेटर होगा। हम लोग पढ़ रहे हैं चट्टानों के प्रकार, कटवा के आज आपको भेजने वाले हैं यहाँ पे। इसको बोलते हैं टाइप्स ऑफ रॉक। चट्टानों के प्रकार मैं आपको बता दूं कि चट्टान हमारे पास तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? तीन। मेनली मेनली यदि चट्टान को बांटे तो तीन कैटेगरी में। सबसे पहला आता है हमारे पास आग्नेय सेल, नंबर टू को बोलते हैं अवसादी सेल, नंबर थ्री को बोलते हैं कायांतरित सेल। तीन प्रकार के रॉक्स होते हैं, सबसे पहला आग्नेय सेल, दूसरे को अवसादी सेल, तीसरे को कायांतरित सेल। इंग्लिश में देख लीजिए, आग्नेय सेल को इग्नियस रॉक कहते हैं, इसको हम लोग सेडिमेंट्री बोल देते हैं, इस इसे जो है हम लोग बोल देते हैं मेटामॉर्फिक रॉक बोल देते हैं। आज के जो वीडियो जो देखा है उसको मैं चट्टानों के प्रकार के यदि डिफिनेशन दूंगा ना तो सच बता रहे हैं चुटकियों में याद कर लेगा बंदा, वो चुटकियों में याद कर लेगा, इतना ईजी है। समझ आ गया? तीन प्रकार के चट्टानों के प्रकार होते हैं। पहला एकदम रट लो इसी जगह पे, आग्नेय सेल, दूसरा अवसादी सेल, तीसरा कायांतरित cell. Igneous rock, sedimentary rock, metamorphic rock, igneous sedimentary metamorphic, igneous sedimentary metamorphic, igneous sedimentary metamorphic. कितना देर तक याद रखो रखोगे? मैं क्या बोला, रटने के लिए कितना देर तक याद रख पाइएगा? चौबीस घंटा। कितना? चौबीस घंटा मात्र आपको याद रखना है। और परमानेंट याद करवाने के लिए नेक्स्ट पार्ट में हम लोग करेंगे। समझ आ गया? और हिंदी में भी याद रखना है, आग्नेय अवसादी कायांतरित, आग्नेय अवसादी कायांतरित, आग्नेय अवसादी कायांतरित। पता है ये चैप्टर कहाँ पे है? जियोलॉजी का तो किताब कभी जैक में मिलता नहीं है, झारखंड में कभी नहीं मिलेगा आपको किताब कि जो जैक बोर्ड स्पेशल किताब आ रहा है। यूनिवर्सिटी पासपोर्ट होता है ना, कहाँ पे है किताब वो जी? हाँ देखो यहाँ पे ये वाला किताब वो मिलता है। इससे सोचोगे ना पास होने के लिए, हो तो जाओगे, लेकिन इसमें देखो बी ए बी एस सी के लिए है, तो बी ए बी एस सी भी भाई जो कभी नहीं पढ़ा, नाइन टेन सेवन एट नहीं पढ़ा है, वो डायरेक्ट बी ए बी एस सी में क्या कर लेगा? कुछ नहीं कर पाएगा। तो मैंने कलेक्शन किया है टॉपिक्स को और सिलेबस बनाया है खुद से। आप यूट्यूब पे भी सर्च कीजिएगा ना, क्लास ट्वेल्थ का geology, new syllabus geology, class eleven का जियोलॉजी, सब मेरा ही वीडियो आएगा। क्यों? क्योंकि मैंने बचपन से पढ़ाई किया है। सिक्स का भूगोल, सेवन का भूगोल, एट का भूगोल, नाइन्थ का भूगोल, टेंथ का भूगोल, सभी जगह से मिलाकर पॉइंट्स को बनाया जाता है। इतना भी आसान नहीं होता टीचिंग करवाना। समझ आ गया? तो भाई तीन चीज़ याद करो जल्दी से। इग्नियस नहीं याद हो रहा है न, न, याद होगा कि नहीं होगा बता दें, एक और ट्रिक बता दें। देखना हम लोग क्या बोलते हैं, कभी कभी बोलने में रुक जाते हैं तो बोलते हैं आ, आ ऐसे बोलते हैं, आ, आ, ऐसे करके बोलते हैं आ, मतलब कि जैसे कैमरामैन को यहाँ पे आना चाहिए था लेकिन वो नहीं आया किसी कारणवश, इसलिए कल उसको ये करेंगे, आ, ऐसे बीच में बोलता है ना। तो अब दिमाग लगाना यहाँ पे। कोई मान लो आ आ आ कर रहा है, क्या कर रहा है, आ आ आ आ कोई कर रहा है, तू बोल दो का, आ आ आ मैंने का, कॉन्सेप्ट है, ट्रिक है। टाइप्स ऑफ रॉक याद नहीं होगा यार, क्यों नहीं याद होगा मेरे रहते हुए। आ आ आ तो अगला आदमी बोलेगा का। ट्रिक देखो, आ मतलब आग्नेय सेल, एक बार आऊ आ बोला तो आ मतलब ले लो आग्नेय अवसादी सेल। अब एक बोल दिया का, आ आ आ का कर रहा है, आ आ आ का कर रहा है, आ आ आ का कर रहा है, तो का से क्या हो गया, कायांतरित। याद हुआ? टाइप्स ऑफ रॉक याद हो गया? कॉन्सेप्ट क्लियर? मैं क्या बताता हूं कि भाई जैसा कर, जैसा मैं बोल रहा हूं ना वैसा करना है। लेक्चर लंबा होगा, अरे कोई टेंशन नहीं मेरे को, 20 लोग ही देखे ना, 20 लोग को मैं जीनियस बनाऊंगा, जीनियस। यहां से जो पढ़ के, जो केवल यूट्यूब के, यूट्यूब का पावर से आपको जीनियस में बना दूंगा। टाइप्स ऑफ रॉक याद हुआ कि नहीं, पहले हमें कमेंट भी कीजिए जल्दी से, चैट बॉक्स में ही कमेंट करो फटाक से। टाइप्स ऑफ रॉक याद हुआ कि नहीं? आ आ आ, अगला आदमी बोलेगा का, आ आ आ का, किसी का गला हकला रहा है, कोई क्लियर बोल नहीं पा रहा है तो बोलता ना आ आ का, ठीक है। तो आ आ से हो गया आग्नेय, एक बार औ आ बोलेगा तो अवसादी, और का बोल दिया तो क्या होता है, कायांतरित। क्या हो जाएगा, कायांतरित। कॉन्सेप्ट क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें आपको याद रखना है I S M, I S M English में याद रखना है भाई, हिंदी याद हो जाएगा, इंग्लिश ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। I S M, आई से इग्नियस, एस से सेडिमेंट्री, एम से मेटामॉर्फिक, I S M इसी का नाम होगा। आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ याद करने का ट्रिक। आपके यदि क्लास में यदि कोई आपके फ्रेंड है, बेस्ट फ्रेंड है, जो चीज़ आपको याद नहीं हो रहा है आप उसका उसे नाम रख दो। मैंने क्लास में भी ऐसे ही किया है, जैसे क्लास टेंथ में आपने देखा होगा कि संख्या तो बहुत सारा रहता है, बट उसमें चैप्टर नंबर टू में आपको बेकिंग सोडा याद करना है, धोवन सोडा याद करना है, प्लास्टर ऑफ पेरिस। हम बोल दिए हैं कि भाई देखो याद नहीं हो रहा है ना, कितने लोग बेकिंग और धोवन में कंफ्यूज रहता है कि N A H C O three होगा कि N A two C O three दस एच टू होगा, पता नहीं, कंफ्यूजन में रहता है। हम बता दिए हैं जो आपका सबसे प्रिय मित्र होगा, हाँ, और जो आपको सबसे कठोर समीकरण लगता होगा या सूत्र लगता होगा, उसके नाम के जगह पे उसका सूत्र बोल दो, या से तेरा ये नाम रहेगा। तो लोग ऐसे किया मेरे सामने, मेरे को देखेगा तो बोलेगा ना सर धोवन सोडा जा रहा है, तो लोग आ, जो आस पड़ोस वाले होते हैं ना उन लोग भी बोलते हैं अरे क्या बोला धोवन सोडा, तो फिर बोलेगा क्या धो ये क्या होता है, तो बोलता है कि N H C O three होता है। तो फिर एक बोलेगा कि नहीं N H C three होता है, तो तुरंत मारेगा एक तमाचा, तो तब उसका नेटवर्क पकड़ेगा फोर जी, बोलेगा नहीं N A two C O three दस एच टू होता है सोडियम कार्बोनेट, तब बोलेगा कि हाँ अभी उसका नाम करेक्ट हुआ। तो किसी का नाम भी रखना है तो आपको क्या करना है, सूत्र ही रख दो उसका नाम, उसका सूत्र नाम ही रख दो कि भाई चलो तुम्हारा सूत्र नाम है। तो ट्रिक, किसी का नाम होगा कोई भी तो उसको आई से लिख दो, ऐसे कर दो एम से। देखो ट्रिक, आई फॉर इंद्रजीत नाम रख दो, एस फॉर सुभाष रख दो, एम फॉर मनीष रख दो। ये सब क्या ट्रिक है भाई, ट्रिक अपने से क्रिएट करने सीखो ना। हमने हिंदी में बता दिया, इंग्लिश में आपको I S M याद रखना है। कल के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ रॉक को बहुत बढ़िया से डिटेल में, समझा गया। आज के वीडियो में आपको लगा होगा क्या सर कुछ नहीं पढ़ा है, लेकिन आपको बहुत बड़ा बड़ा कॉन्सेप्ट दिए हैं, समझा गया। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।